Hello everyone, welcome to my channel and don't forget to subscribe and press the bell icon for latest updates.
आज हम बात करेंगे एक sociologist जिनका नाम था S C Dube, shyam charan dubey। इनका जन्म हुआ था 25 जुलाई को और 4 फेब को इनकी डेथ हो गई थी। ये एक structural functionalist थे। इनके लाइफ स्केच की बात करें तो सबसे पहले इनका जन्म कहाँ हुआ? इनका जन्म नरसिंहपुर मध्य प्रदेश में हुआ। इन्होंने अपनी masters degree political science Nagpur university से ली और वहाँ पे इन्होंने अपना रिसर्च वर्क शुरू किया kamar ट्राइब्स पे, जो कि मध्य प्रदेश के हैं। उनमें इन्होंने शिफ्टिंग कल्टीवेशन को पढ़ा। लिंग्विस्टिक स्किल्स की बात करें, इंग्लिश और हिंदी में इनकी बहुत अच्छी कमांड थी। प्रोफेशनल करियर इन्होंने एज अ प्रोफेसर शुरू किया bishopcollege Nagpur में और फिर ये मूव कर, कर गए लखनऊ यूनिवर्सिटी में। वहीं इन्होंने अपनी the kamar famous book publish करवाई। वहाँ इन्हें डी एन मजूमदार मिले, जिनकी हेल्प से इन्होंने ईस्टर्न एंथ्रोपोलॉजिस्ट एक जर्नल को पब्लिश करवाया। फिर ये मूव कर गए Osmania university as a reader von Führer Haimendorf की जगह। बाद में ये S O S and London School of Economics गए, जहाँ इन्हें रेमंड फर्थ मिले। उन्होंने भी इनकी बुक्स लिखने में काफ़ी मदद करी। बट उस्मानिया में भी इनका मन नहीं लगा, इन्होंने वो छोड़ दी। इन्हें बहुत ही अच्छी एक पोजीशन मिल गई थी डेप्टी डायरेक्टर की एंथ्रोपोलॉजिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया में, जिसकी वजह से इन्होंने ये किया। बाद में ये प्रोफेसर रहे हैं सौगर यूनिवर्सिटी एमपी में एंड और एनआईसीडी में एडवाइज़र भी रहे हैं। NICD is National Institute of Community Development. बाद में ये डायरेक्टर रहे हैं as Indian Institute of Advance Studies Shimla. But जैसे हर sociologist को ट्रैवलिंग का बहुत शौक होता है, इन्हें भी था। शिमला में भी इनका मन नहीं लगा और, और आगे बढ़ने के लिए इन्होंने सोचा जम्मू जाने का। सो नेक्स्ट पोजीशन जो इन्होंने अपनी ली वो ली as a vice chancellor Jammu university में। इसके दौरान बीच में ये और भी बहुत अच्छे पोजीशंस पे रहे हैं, जैसे प्रेसिडेंट रहे हैं इंडियन सोशियोलॉजिकल सोसाइटी के, ICCSR में नेशनल फेलो रह चुके हैं। इसके अलावा यूनिसेफ एंड यूएनओ में काफ़ी अच्छी, यूएन में काफ़ी अच्छी पोजीशंस पे इन्होंने अपना रोल प्ले किया है। इसके अलावा अब हम देखेंगे मेथोडोलॉजिकल अप्रोच इन्होंने क्या अपनाई। मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया था, ये structural functionalist है। मीन्स ये बोलते हैं कि हमारी सोसाइटी में कुछ स्ट्रक्चर्स एग्जिस्ट करते हैं और वो क्यों करते हैं, क्योंकि उनका कुछ फंक्शन है। जैसे फैमिली, फैमिली का फंक्शन है हम सबको साथ रखना। उसके अंडर उन्होंने deductive, positivistic and macro perspectives पे ज़्यादा फोकस किया है। सो, आपको ये याद रखना है स्पेसिफिकली कौन कौन सी अप्रोचेस थी।
उसके बाद हम इनके इंपॉर्टेंट सिक्स वर्क्स देखेंगे। तो सिक्स में मैंने उसको डिवाइड किया हुआ है ओवरऑल इनके काम को। अब उसको याद करने का क्या तरीका है? याद करने के लिए हम एक चीज़ यूज़ करेंगे यहाँ पे, that is called mnemonics. Mnemonics होता है कि आप रोज़मर्रा की ज़िंदगी से कोई भी वर्ड्स उठाइए जिसको आपको ज़्यादा याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, और उन वर्ड्स को ध्यान में रखते हुए आप ये वर्ड्स जो हैं वो याद रखें। अगर वैसे आप याद करने की कोशिश करेंगे तो शायद कुछ ना कुछ ओमिट हो जाएगा, लेकिन निमोनिक्स की हेल्प से आप बहुत इजीली कर सकते हैं। इसका एग्जाम्पल मैं अभी आपको देती हूँ, उससे आप ज़्यादा क्लियरली इसको समझ सकेंगे। नाउ निमोनिक हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, टीवी पे CM political sociology and Indian society की बातें करते हैं। आम सी बात है, जब भी टीवी ऑन करें हम सीएम या पीएम किसकी बात कर रहे होते हैं, पॉलिटिकल sociology की या इंडियन सोसाइटी की। बस इतना ही याद रखना है। आपने सिर्फ उन शब्दों पे फोकस, उन अल्फाबेट्स पे फोकस करना है जो मैंने कैपिटल में लिखे हैं, जैसे TV, CM, political sociology, Indian society. इसी को याद कर कर हम अपने पूरे जो dube जी के छह काम हैं उनको अच्छे से याद कर सकते हैं। हर एक काम को लिस्ट करके फिर हम उसके आगे स्पेसिफिकेशंस देखेंगे कि आगे उसके बीच में उन्होंने क्या बात करी है। ठीक है, सो पहले शुरू करते हैं हम टी से। क्या है, टीवी था पहला, T is for tribal society. इन्होंने kamar जो थे ट्राइब्स उन पे स्टडी किया मध्य प्रदेश के, शिफ्टिंग कल्टीवेशन। सो ट्राइब्स के बारे में जितनी भी चीजें हैं वो ट्राइबल सोसाइटी के अंदर लिखनी है, वो कैसे रहते थे, शिफ्टिंग कल्टीवेशन क्या था, सब। नेक्स्ट था वी, टीवी में नेक्स्ट था V, V is village study. Village study में उन्होंने बताया है, आ, सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि शमीरपेट गांव है, आ, उसमें इन्होंने ये स्टडी की थी। वहां पे इन्होंने बताया कि इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच है, सारे एक दूसरे पे डिपेंडेंट होते हैं। ठीक है, बेसिक यही चीज़, वो रहते कैसे हैं, आपस में उन्होंने कैसे एक आ, काम करने के तरीके डिवाइड करे हुए हैं, उनका इकोनॉमिक स्टाइल क्या था, बेसिकली इस पे फोकस करते हैं। फिर आता है सीएम, सी से आता है कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम। देखा गया है कि dube जी का इंटरेस्ट इसीलिए विलेज स्टडी की तरफ ज़्यादा हुआ था क्योंकि उस उनके समय पे सीडीपी कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम सरकार ने लॉन्च किए थे। कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम का मतलब ये था कि आ, सरकारी कुछ पॉलिसीज जिससे कि विलेज के लोगों में जो लेवल ऑफ लिविंग है वो ज़्यादा अच्छा हो सके। सो, इसमें ह्यूमन फैक्टर्स पढ़े s.c._dube जी ने। Now comes M, CM का एम, मॉडर्नाइजेशन एंड डेवलपमेंट। अब मॉडर्नाइजेशन की अगर बात करें तो मॉडर्नाइजेशन में ये कहते हैं कि मॉडर्न हम किसी चीज़ को तभी कहते हैं जब वो अपने सारे एस्पेक्ट्स में आगे बढ़े। जैसे एस्पेक्ट्स कौन कौन से हो सकते हैं, कल्चरल एस्पेक्ट, उनके पढ़ाई का तरीका, उनके खाने पीने का तरीका, उनके इंटरेक्शन का तरीका, इन सब में अगर वो आगे बढ़ रहे हैं तभी हम उसे मॉडर्न सोसाइटी कह सकते हैं। अब डेवलपमेंट क्या है? डेवलपमेंट ये कहते हैं कि ये इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से डेवलपमेंट को देखते हैं। ये चार फेजेस में डेवलपमेंट को डिवाइड कर देते हैं। इकोनॉमिक डेवलपमेंट सबसे पहले जिसमें हम देखेंगे, उसके बाद ये देखते हैं सेकेंड फेज में रिलेशनशिप, इकोनॉमिक डेवलपमेंट और सोशल चेंज की। तीसरे में ये देखते हैं reactive and responsive phase, means क्या रिएक्शन आया था उसका। और फोर्थ में ये देखते हैं रिफ्लेक्सिव फेज। रिफ्लेक्सिव मीन्स हम सिर्फ इंडिया की ही कंपैरिजन नहीं करेंगे डेवलपमेंट, हम वर्ल्ड में पूरे इंडिया कहाँ स्टैंड करता है इन टर्म्स ऑफ डेवलपमेंट वो देखेंगे। अब डेवलपमेंट में एक इन्होंने बहुत अच्छी बात कही है जो हमें याद रखनी चाहिए। इन्होंने कहा है कि अगर किसी जगह पे बहुत से लोग माल नरिश्ड हैं, कुपोषण के शिकार हैं, या उनको जॉब्स नहीं मिल रही हैं, अनएम्प्लॉयमेंट है और हर साल वो अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है, प्रतिदिन बढ़ रही है, तो हम उसे डेवलप नहीं कहेंगे। नाउ पूरा word political sociology. Political sociology का यहाँ पे उनका कहना है, ये उनकी फिफ्थ वो थी मेन फोकस स्टडी का। पॉलिटिकल sociology में उन्होंने कहा है कि पहले ज़मींदारी सिस्टम चलता था, धीरे धीरे जब स्टेट ने इंटरफेयर करना शुरू कर दिया तो जितने भी लोग एक्सप्लॉइट होते थे उनको इससे काफ़ी राहत मिली। सो पॉलिटिक्स का मतलब है कि स्टेट का, पुलिस का इंटरफेरेंस, स्टेट की पॉलिसीज़ का इंटरफेरेंस। जो फोर्स्ड लेबर था वो अब नहीं हो रहा है, जो फ्यूडल स्टेट है वो अबॉलिश हो गई है, ज़मींदारी अबॉलिश हो गई है, ज़्यादा नेशन जो है वो बिल्डिंग की, नेशन बिल्डिंग ज़्यादा होने लगी, हमारा हमारा देश ज़्यादा बढ़ा बढ़ने की तरफ जा रहा था, जिनकी पहले हायर पोजीशंस थी अब नहीं है, ठीक है। देन कम्स इंडियन सोसाइटी, ये मैंने एज सच ही लिखा था कैपिटल्स में। इंडियन सोसाइटी में बेसिकली ये बात करते हैं कि सोसाइटी पास्ट में कैसी थी, प्रेजेंट में कैसी है, uh, जो सोसाइटी में कंटिन्यूअस चेंज आया है, कंटिन्यूटी है या चेंज आ रहा है, ये बात करते हैं। कास्ट रैंकिंग कैसे थी, डोमिनेंट कास्ट क्या थी, लीडरशिप क्या है, इन चीज़ों के बारे में इन्होंने ज़्यादा इसमें बात करनी है। सो बेसिकली ये यही कहते हैं कि जिनके पास पहले से ही बाय कास्ट जिनके पास पावर थी उन्हीं के पास पावर है, जो एक्सप्लॉइटेड थे वो अभी भी एक्सप्लॉइटेड है। सो ओवरऑल आपने ये याद रखना है, बाकी आप अपने नोट्स रेफर कीजिए। इग्नू के नोट्स जो है वो बहुत अच्छे हैं, आप वहाँ से देख सकते हैं। और भी बहुत सोर्सेज हैं जहाँ से आप इसके नोट्स ले सकते हैं, ठीक है। मैं सिर्फ आपको एक जनरल आइडिया दे रही हूँ। नाउ इंपॉर्टेंट बुक्स आपने इनकी याद रखनी है।
So the kamar, इसके बारे में आप पहले ही पढ़ चुके हो, सिर्फ आपको बुक का नाम करना है। India changing village, changing village में उन्होंने यही देखा कि क्या चेंज आया है, right. Then institution building for community development, क्योंकि चेंज आ रहा है तो कम्युनिटी डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी थी ये चीज़ें। वही मॉडर्नाइजेशन के ऊपर बात की है, ट्राइब्स के बारे में बात की है, सोसाइटी को अंडरस्टैंड किया है, फिर से मॉडर्नाइजेशन डेवलपमेंट की बुक्स लिखी हैं, ट्रेडिशन एंड डेवलपमेंट पे उन्होंने काफ़ी बात की है, अंडरस्टैंडिंग चेंज, कैसे ये सारा चेंज आ रहा है इसके बारे में लिखा है। और लास्ट में इंडियन सोसाइटी, जो छः काम थे उन्हीं के बेसिस पे इन्होंने अपनी बुक्स लिखी थी। सो, ये चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। नाउ क्रिटिक्स, क्रिटिक्स की बात करें तो क्रिटिक्स होता है कि किसने इनकी आलोचना की, किन्होंने कहा कि इनके काम में ये कमी थी, कमियां निकाली। सो डी एन धंगारे, धनागारे, डी एन धनागारे वो थे जिन्होंने इनकी कमियां निकाली। इन, उन्होंने पहली कमी ये निकाली कि इनके काम में एनालिटिकल इंसाइट नहीं है। इसका मतलब है कि हम इसको, हम इनके काम को अच्छे से एनालाइज, वो अब काम को खुद नहीं एनालाइज कर पाते हैं, ठीक है। और आ, कोई उन्होंने एक ऑल्टरनेट फ्रेमवर्क नहीं दिया है विलेज को स्टडी करने के लिए, ठीक है। सो ये दो ही हैं, और भी बहुत क्रिटिक्स होंगे, आप जब रिसर्च करेंगे और, और बुक्स से पढ़ेंगे आपको बहुत सारे क्रिटिक्स मिलेंगे, बट फिलहाल के लिए इतना ही। Now please like the video अगर आपको अच्छी लगी है and subscribe my channel. Thanks.